जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल COMMANDO ACADEMY पर। दोस्तों आज का ये वीडियो स्पेशली बहुत डिमांडिंग वीडियो है। जो बच्चे SSC GD 2021 की final मेरिट का वेट कर रहे हैं, जिन्होंने मेडिकल पास कर लिया, कईयों का मेडिकल चल रहा है, कई रीमेडिकल में बाहर हो जा रहे हैं और बहुत सारी समस्या आ रही है। अब जो बच्चे अंतिम में बचे हैं उन सभी का कट ऑफ को लेके क्वेश्चन है कि सर इसकी कट ऑफ कितनी जाएगी, final cut off पिछली बार कितनी ऊपर गई थी, इस बार कितनी जा सकती है, आपको क्या लगता है कि हम कौन जित कितने नंबर है या कौन कौन हम अपने आप को सेफ मान सकते हैं SSC GD 2021 में। तो लाडलो ये वीडियो पूरा का पूरा SSC GD की कट ऑफ को लेके देखिए। मैं आपको कुछ चीजें समझाना चाहता हूं, आप सभी को बता दूं कि SSC GD की जो फिजिकल के लिए कट ऑफ आई थी उसको टारगेट करते हैं हम, सबसे पहले उसी पे चलते हैं। इसकी फिजिकल की जो कट ऑफ आई थी इसमें आप सभी को पता है, जैसे मैं आपको बता दूं कई बच्चों ने नहीं देखी है तो आप देख लीजिए एक बार। इसकी जो फिजिकल की कट ऑफ आई थी उसमें एक चीज स्पष्ट की हुई थी, मैं आपको एक बार फिर से दिखा देता हूं आंकड़ा। दो लाख पिचासी हजार कैंडिडेट को पास किया था। इसका एक क्रम चलता है, मैं आपको क्रम पूरा भी समझा देता हूं। इसमें सबसे पहले दस गुना बच्चों को पास किया जाता है फिजिकल के लिए, यानी पच्चीस हजार के लगभग पोस्ट थी, आप सभी को पता है, और उसका दस गुना लगभग ढाई लाख हो गया। ठीक है, पच्चीस हजार को अगर दस से गुना करेंगे ढाई लाख, तो इसमें कितने पास किए गए, दो लाख पिचासी हजार, यानी उससे थोड़ा बहुत ऊपर नीचे चलता रहता है। ठीक है, इसके बाद में जब फिजिकल हो जाता है और मेडिकल के लिए कट ऑफ निकलती है तो उसमें इसमें तीन गुना पास किया जाता है, यानी पच्चीस हजार पोस्ट पर पिचहत्तर हजार विद्यार्थियों को पास किया जाता है। वो आंकड़े भी आपके पास में पिचहत्तर हजार से नब्बे हजार के बीच में इस बार पास किए गए, ये आंकड़े भी आपके पास में, ठीक है। अब final cut off जाएगी, इस बार पहली बार ऐसा हुआ है कि SSC GD ने अपनी पोस्ट बढ़ाई नहीं, पच्चीस हजार दो सौ इकहत्तर की इकहत्तर ही है, एक भी पोस्ट नहीं बढ़ाई है। एक चीज और बता देता हूं, पहले जितने भी बच्चे हैं मुझे लगता है कि सभी की सभी तैयारी कर रहे होंगे, आपके लिए एक इंपॉर्टेंट जानकारी वो बता देता हूं लाडलो, ध्यान रखिए। ओलिव बोर्ड की तरफ से एसएससी सीजीएल के लिए जो बच्चे सीजीएल की तैयारी कर रहे हैं उन सभी के लिए एक बिल्कुल free all India ranking test रखा गया आठ से नौ अक्टूबर को। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, वहां से जाके ये टेस्ट अटेम्प्ट करिए लाडलो, बिल्कुल फ्री है, इसका कोई चार्ज नहीं है। ये आपके लिए बहुत शानदार इंफॉर्मेशन है, जो भी बच्चे तैयारी कर रहे हैं सीजीएल की, जल्दी से जाके लिंक ओपन कर लेना भाई। ठीक है, अब चलते हैं हम वापस अपनी ही जगह जहां पर थे। देखिए अब जो बच्चे अपने आप को सेफ मान सकते हैं उनमें से मैं कुछ आंकड़े बता देता हूं, चाहे आप कोई से भी स्टेट से बिलोंग करते हो, अगर सबसे पहले सेफ वो मान सकते हैं जो एसएसएफ की इस कट ऑफ को हिट करते हैं। ठीक है, एसएसएफ की जो आपके सामने कट ऑफ नजर आ रही है आपको, इसको जो बच्चे हिट कर रहे हैं, यानी इससे ज्यादा नंबर है वो। अब सबसे पहले ध्यान रखिए जो मोस्ट इंपोर्टेंट स्टेट है, मोस्ट इंपोर्टेंट स्टेट है, जैसे मैं आपको बता देता हूं कौन कौन से, जैसे आप हरियाणा ले सकते हो, राजस्थान ले सकते हो, ये जो स्टेट है इनमें ध्यान रखना, ये केवल जो नीचे वाली जनरल कैटेगरी है इसको फाइट करते हैं। अगर आपके इससे ज्यादा नंबर है तो आपके नंबर आने के चांसेस ज्यादा है। फिजिकल की कट ऑफ से मैं समझा रहा हूं, ध्यान रखिए। यानी अगर राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, मध्य प्रदेश, दिल्ली, अपना यूपी, अगर यहां से कोई बिलोंग करता है और उसके 80 नंबर से प्लस है तो वो कहीं ना कहीं उम्मीद कर सकता है। दूसरी बात, उसमें भी फिर अलग अलग कैटेगरी वाइज अलग अलग चीजें होंगी, क्योंकि जनरल कैटेगरी के हिसाब से 80 प्लस भी मेरिट हो सकती है। लेकिन कितने अंकों की उछाल होती है वो मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में बताता हूं, ये आपके समझ में आ जाएगा। देखिए अभी प्रेजेंट टाइम में जो पोस्ट ऑफ आपके बची है, जितनी जो पोस्टें बची है, देखो अभी लगभग पच्चीस हजार दो सौ इकहत्तर पोस्ट पे ये वैकेंसी बची है, आप सभी को पता है। इनमें से फिलअप जो होनी है वो चौबीस हजार पांच सौ के आसपास की वैकेंसी फिलअप होनी है। कुछ पोस्टें खाली रह जाएगी। खाली क्यों रह जाएगी मैं आपको कई बार बता चुका हूं कि कई ऐसी जगह हैं जहां से पोस्टें फिलअप नहीं होती तो वो खाली रह जाती है। चौबीस हजार पांच सौ पोस्ट की वैकेंसी फिल होगी, ठीक है। पचहत्तर हजार के आसपास बच्चे हैं, जिनमें से मैं आपको बताऊं मेडिकल का जो रेशियो है, इसके पास में मेडिकल पास होने के बाद में एक पोस्ट पर दो बच्चे रहते हैं, ठीक है। यानी एक पोस्ट पर कितने बच्चे रहते हैं, दो बच्चे रहते हैं। अब पचास हजार के आसपास बच्चे बचेंगे मेडिकल पास विद्यार्थी, और इस बार ये रेशियो और भी थोड़ा सा कम हो गया है। मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, ये आपके लिए बहुत अच्छी जानकारी है, ध्यान रखिए लाड लो, बहुत अच्छी गुड न्यूज भी है। क्यों गुड न्यूज है? क्योंकि हर बार क्या होता है SSC gd में, जब कोई बच्चा मेडिकल में फेल हो जाता है तो उसको कम से कम एक महीने का समय दिया जाता है रीमेडिकल के लिए। लेकिन इस बार जो रीमेडिकल हुआ है, आप सभी को पता है कि रीमेडिकल ओनली 24 our, within 24 hours के अंदर अंदर किया गया, यानी 24 घंटे के अंदर अंदर किया गया। तो सबसे बड़ी बात तो कोई धांधली होने के चांसेस कम हो जाते हैं, मेडिकल फेयर होता है। और आपने बहुत सारे वीडियो भी देख लेंगे बहुत सारे बच्चों के कि हमको रीमेडिकल में पॉइंट दूसरा मिला था, हमको फेल इस तरह कर दिया गया। जबकि मैं बता दूं ये लीगलिटी है, आपको जरूरी नहीं कि जिसमें पॉइंट मिला उसी में फेल करे, दूसरा भी वहां पर चेक होता है तो दूसरा पॉइंट भी कई बार आर्मी में ऐसा हुआ है और वहां पर मेडिकल अनफिट किया जा सकता है। अब तो 24 घंटे के अंदर अंदर रीमेडिकल हुआ तो मेडिकल फेल विद्यार्थियों की जो संख्या है ना वो बढ़ गई है। अब मैं आपको बताऊं लगभग जो पांच का आंकड़ा है मैं आपको अभी बता रहा हूं, आप ध्यान रखना, आगे जाके आपके पास में ये चीजें सामने आ जाएगी। जो बच्चे पिछली बार भी मैंने जो आंकड़े दिए तो हंड्रेड परसेंट शत शत परसेंट गारंटी के साथ ही मैं आंकड़े बताता हूं, ध्यान रखना। इकतालीस हजार से लेकर तैयलीस हजार बच्चे ही बचे हैं मेडिकल फिट, इतने ही बचेंगे। इन बच्चों में से चौबीस हजार पांच सौ प्लस कुछ हो सकता है आंकड़ों पर सिलेक्शन होगा। 500 से ज्यादा सीटें जिनमें एक्स सर्विसमैन की सीटें हैं और कुछ एसटी कैटेगरी जो नक्सल एरिया से बिलोंग करती है या जैसे गुजरात यहाँ ऐसे स्टेट है वहां पर कुछ खाली रह जाएगी, ठीक है। यानी अब ये कंपटीशन पिछली बार से कहीं कम है तो मेरिट के आंकड़े ऊपर जाने के आसार भी कम है, ये ध्यान रखिए। मेरिट के आंकड़े जो पिछली बार उछाल मारे थे उतना इस बार उछाल नहीं मारेंगे। अब आप बोलो कि सर हम किस नंबर को अपना सबसे बेस्ट नंबर मान सकते हैं कि हम सेफ हो सकते हैं। ध्यान रखिए, अगर आप एससी और एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, अगर आप एससी और एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और आपके नंबर आपके स्टेट की जनरल के बराबर है, जो जनरल की मेडिकल लिस्ट गई है उसके बराबर अगर आपके नंबर है तो आप अपने आप को सेफ मान सकते हैं भाई, ठीक है। अगर आप ओबीसी से बिलोंग करते हैं या जनरल से, ओबीसी और जनरल को मैं साथ में ले रहा हूं क्योंकि ज्यादातर जो बड़े राज्य हैं उनमें इनकी मेरिट में ज्यादा फर्क नहीं आता, मैक्सिमम एक नंबर या दो नंबर का हद मार के फर्क आता, अन्यथा नहीं आता है। तो अगर आप इन दोनों कैटेगरी से मान रहे हो तो अगर आपके यहाँ की जो एनआईए इस बार वैकेंसी आई नहीं है तो अब आपके पास में ऑप्शन बचा है एसएसएफ। तो आप मेडिकल के बाद में अगर एसएसएफ की मेरिट से ऊपर है, आपके नंबर एसएसएफ की मेरिट से ऊपर है या उसके आसपास में है, तब आप अपने आप को मान सकते हो कि आपका नंबर आ जाएगा। अब बहुत सारे बच्चे बोलते हैं सर नंबर कितने बढ़ेंगे। देखिए नंबर का ऐसा है, नंबर कितने बढ़ेंगे वो डिपेंड करेगा हर एक स्टेट पे, प्लस हर एक कैटेगरी पे, हर जिलावार के आपका नक्सल एरिया है, जनरल एरिया है, बॉर्डर एरिया, उस पर डिपेंड करेगा। साथ में आप कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, लड़कियों के अलग बढ़ेंगे, लड़कों के अलग बढ़ेंगे, तो ये तो बहुत ही बड़ा बखेड़ा हो जाता है, ठीक है। सीधी बात मैंने आपको बता दी है, आप इस बात को टारगेट कर लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा कि आप सेफ है या नहीं है लाडलो। जय हिंद, जय भारत।